हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? आप सभी का स्वागत है एक नई वीडियो में। और आज मैं बात करने वाला हूं Mr Olympia के बारे में, जो Olympia के चैंपियन बन चुके हैं मिस्टर हार्डी, आज उनके बारे में बात करने वाले हैं। और हार्डी के साथ जो खड़े थे कॉम्पिटिटर में उन एथलीट्स उन एथलीट्स के बारे में भी बात करेंगे। सो खास बात इस वीडियो की ये है कि हार्डी के साथ जो कंपेयर कर रहे थे तो उनकी फिजिक्स और हार्डी की फिजिक्स काफ़ी सिमिलर लग रही थी। और हार्डी चेस्ट में थोड़े से मुझे वीक लगे। आपको क्या लगता है वो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। अगर आपने मेरा पिछला वाला वीडियो देखा होगा तो उसमें मैंने हार्डी की चेस्ट और बहुत सारे पार्ट्स के बारे में दिखाया था। हार्डी वीक लग रहे थे, लग नहीं रहा था कि वो Olympia का टाइटल जीतेंगे। तो गाइस इस बार का जो जजमेंट था ना काफ़ी कंफ्यूजन भरा था। जजेस शायद कंफ्यूज थे या फिर हमको कंफ्यूज कर रहे थे, क्योंकि लग नहीं रहा था गाइस कि ऐसा कुछ होने वाला है। सबको लग रहा था कौन जीतेगा कौन जीतेगा, और अचानक से जब हार्डी का नाम अनाउंस होता है तो ऑडियंस शॉक हो जाती है, बहुत सारे लोग शॉक हो जाते हैं। सो गाइस उसके बारे में आज बात करने वाले हैं। और आप चैनल पर नए हो तो लाइक कर दो, और ऐसी और सारी इन्फॉर्मेशन वीडियो देखना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दो यार। तो चलो खेल शुरू करते हैं क्योंकि बहुत मज़ा आने वाला है। और आगे वीडियो पूरा का पूरा वीडियो देखना तो आपको समझ में आएगा मैं किस बारे में बात कर रहा हूँ। सो गाइस फाइनली हार्डी का नाम अनाउंस होता है और हार्डी जीत जाते हैं और काफ़ी ज़्यादा खुश होते हैं। और एथलीट्स जो आजू बाजू भी खड़े रहते हैं अप्रिशिएट करते हैं क्योंकि हार्डी ने भी काफ़ी ज़्यादा मेहनत की थी। लेकिन मुझे सम ऑफ द पॉइंट लगता है कि निक है, डेरिक है, वो भी डिज़र्व करते थे क्योंकि उनकी फिजिक्स देखी जाए ना गाइस, जैसे कि देख सकते हो काफ़ी सिमिलर थी, जस्ट उन्नीस बीस का था। तो आपको क्या लगता है कि कौन डिज़र्व करता है Mr Olympia का टाइटल? मुझे थोड़ा जजमेंट में थोड़ा सा कन्फ्यूज़न लगा। सो गाइस फोर्थ प्लेस की बात कर लेते हैं, जो काफ़ी अट्रैक्टिव फिजिक्स लगी जो जजेस को, वो थे ब्रैंडन, जिसको उन्होंने फोर्थ प्लेस का वो दे दिया। और फिफ्थ प्लेस की बात करते हैं जो आते हैं Big Ramy, work like a champion guys, और आते हैं आराम से अपने फिफ्थ प्लेस की, कोई रिग्रेट नहीं कि फिफ्थ प्लेस आए, और आराम से अपना मेडल लेते हैं और अपना फिफ्थ प्लेस का आगे पे जाके खड़े हो जाते हैं। सो गाइस ब्रैंडन काफ़ी अट्रैक्टिव लगते हैं और उनको फोर्थ प्लेस पे जजेस रखते हैं। और ये लोग को देख रहे हो इनकी फिजिक्स काफ़ी बेहतरीन है, फिर भी जजेस इनको फोर्थ फिफ्थ प्लेस की जगह दे रहे हैं। लेकिन अब बात कर लेते हैं टॉप थ्री, बिग रमी, डेरेक और निक्की। इनकी फिजिक्स भी काफ़ी अच्छी थी और देख सकते हो आप लोग बिग रमी और ब्रैंडन की भी फिजिक्स काफ़ी साइज़ में बड़ी है, लेकिन साइज़ को इस बार ज़्यादा मैटर करके नहीं, कंडीशंस को ज़्यादा मैटर करके इस बार लग रहा है जजमेंट लिया गया है, क्योंकि बिग रमी साइज़ में देखा जाए तो काफ़ी बड़े हैं, लेकिन कंडीशन के हिसाब से थोड़े से मार खा गए, उसकी वजह से वो फिफ्थ प्लेस पे आए हैं। बाकी डेरेक और निक और हार्डी की बात की जाए तो ये लोगों की कंडीशंस काफ़ी ज़्यादा अच्छी थी।
So guys top three competitor की बात की जाए तो तीनों को फिजिक्स काफ़ी तगड़ी थी, लेकिन पोजीशंस में मुझे थोड़ा ऊपर नीचे, मुझे ये मेरा ओपिनियन है कि थोड़ा सा ऊपर नीचे जजमेंट में ऐसा हुआ है, ऐसा लग रहा है। ऑडियंस को भी थोड़ा सा अनएक्सपेक्टेड जजमेंट लगा, लेकिन हार्डी जीते Mr Olympia का टाइटल, काफ़ी खुश थे। और मुझे तो थोड़ा सा डिजर्विंग लगते थे निक और डेरेक, क्योंकि ये दोनों की फिजिक्स भी काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव थी और उभर के आई थी, ऑडियंस को भी ज़्यादा अच्छा लगा था। सो गाइस ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है, आप इतना ज़्यादा सीरियसली मत लेना। आपका क्या ओपिनियन है आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। तो काफ़ी अट्रैक्टिव फिजिक्स थी तीनों की गाइस। तो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आई होप आप लोग को वीडियो अच्छी लगी होगी, तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब शेयर कर देना गाइस, और इसी तरह आप मुझे सपोर्ट करते रहो गाइस, और आप सभी का प्यार चाहिए गाइस, क्योंकि आपके बिना तो मैं कुछ भी नहीं हूँ गाइस। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए इतना ही।